राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह, बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज हम सोमवार की पाँच कहानियाँ सुनेंगे। अगर आप सोमवार का व्रत करते हैं तो आपको व्रत के साथ में कहानी भी सुननी चाहिए, इससे व्रत का पूरा फल मिलता है। आइए अब हम लगातार पाँच कहानियाँ सोमवार की सुनते हैं। एक बार की बात है, माता पार्वती व भगवान शंकर मृत्युलोक में भ्रमण कर रहे थे। तब माता पार्वती जी ने देखा कि पृथ्वी पर बहुत से लोग सोमवार के दिन महादेव जी की पूजा पाठ कर रहे हैं। सोमवार के दिन विशेष रूप से मंदिरों में, शिवालयों में हर हर महादेव की गूंज उठ रही थी। आरती, यज्ञ, हवन हो रहे थे, भजन कीर्तन हो रहे थे। तब माता पार्वती जी ने महादेव जी से कहा कि पृथ्वी पर लोग आपकी कितनी पूजा पाठ करते हैं, आप उन सभी की इच्छाएँ पूरी करो। तब महादेव जी ने कहा कि हे प्रिय, ये सभी लोग दिखावा करते हैं, असली भक्त तो एक आध ही हैं। परंतु माता पार्वती जी नहीं मानी। तब भगवान व माता पार्वती जी ने उन सब की परीक्षा लेनी चाहिए। तब भगवान शंकर ने कोड़ी का वेश बनाया और माता पार्वती जी एक सुंदर सोलह साल की विवाहित महिला का पति पत्नी का वेश बना करके मृत्युलोक में आए। तब भगवान ने माता पार्वती जी को कहा, तुम्हारी नज़र में मेरा सबसे बड़ा भक्त कौन है? सबसे पहले तुम मुझे वहीं लेकर के चलो। तब माता पार्वती जी महादेव जी से बोली कि वह ग्वाला आपका सबसे बड़ा भक्त है। वह रोज शिवलिंग पर गाय का दूध, घी, दही से अभिषेक करता है। तब महादेव पार्वती जी जो वेश बदले हुए थे वे ग्वाले के घर पहुँचे। ग्वाले ने जब कोड़ी और सुंदर महिला को देखा तो पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? तब माता पार्वती जी ने कहा कि हम दूसरे गांव से आए हैं, हमारे घर वालों ने हमें निकाल दिया है, ये मेरे पति हैं, इन्हें कोढ़ हो गया है, हमें रहने के लिए आसरा चाहिए। क्या हमें दो पाँच दिन के लिए आपके घर में आसरा मिल जाएगा? मैं आपके घर का सारा काम कर दूंगी, बदले में आप हमें सुबह शाम दो वक्त का भोजन और रहने के लिए थोड़ी सी जगह दे देना। हम दोनों पति पत्नी आपके घर में एक कोने में पड़े रहेंगे। यह सुनते ही वह ग्वाला आग बबूला हो गया और गुस्सा खाकर बोला कि चलो जाओ यहाँ से, मेरा घर कोई धर्मशाला नहीं और तुम्हारे पति के शरीर पर तो मक्खियां भिनभिना रही है। माता पार्वती जी ने उनसे बहुत विनती करी कि अरे भाई, तुम तो भगवान शंकर के इतने बड़े भक्त हो, हमारे ऊपर थोड़ी सी दया तो करो। लेकिन ग्वाले ने उन्हें धक्के मार कर घर से निकाल दिया।
अब भगवान शंकर और माता पार्वती जी आगे चल दिए। माता पार्वती जी ने भगवान शंकर से कहा कि चलो आगे आपका एक दूसरा भक्त और है, मुझे पूरा यकीन है कि वह जरूर हमारी मदद करेगा। तब वे एक बनिए के घर पहुँचे। वह बनिया भी रोज शिव मंदिर में घंटों बैठकर भगवान महादेव की पूजा पाठ, यज्ञ हवन, कीर्तन किया करता था। लेकिन उस बनिए ने भी वही किया जो ग्वाले ने किया। अब माता पार्वती जी शंकर भगवान को लेकर एक अमीर सुनार के घर गई। वह सुनार रोज भगवान शिव का सोने चांदी के आभूषणों से अभिषेक करता था। लेकिन उसने भी जब देखा कि एक कोढ़ी व्यक्ति उनके घर के दरवाजे पर आया है, जिसके शरीर से जगह-जगह से खून रिस रहा है, मक्खियां भिनभिना रही है, तो उसने भी नौकरों से कहकर उन्हें धक्के मारकर घर से निकाल दिया। अब तो माता पार्वती जी हताश हो गई और बोली कि हे देव, ये लोग पूजा पाठ, यज्ञ हवन, मंत्र तो बहुत बोलते हैं, फिर ये इतने कठोर और निर्दयी हृदय के क्यों हैं? ये क्यों किसी निर्बल औरत और गरीब कोढ़ी की मदद नहीं करते? तब महादेव जी ने कहा कि प्रिय, ये सब केवल दिखावा करते हैं, सच्चे भक्त तो बिरले ही होते हैं। उसके बाद महादेव जी माता पार्वती जी से बोले कि अब बताओ प्रिय, अब तुम मुझे कौन से भक्त के पास लेकर के चलोगी? तब माता पार्वती जी ने कहा कि अब मुझे कहीं नहीं जाना, ये लोग अगर ऐसे हैं तो सभी ऐसे ही निकलेंगे। तब भगवान शंकर ने कहा कि नहीं प्रिय, सब उंगलियां एक जैसी नहीं होती, कहीं तो पुण्य हो रहा है तभी यह दुनिया टिकी हुई है। सभी पापी होते तो ये दुनिया कब की खत्म हो जाती। चलो प्रिय, मैं तुम्हें मेरे सच्चे भक्त से मिलाता हूँ। तब भगवान शंकर माता पार्वती जी को लेकर उसी गांव में एक कुम्हार के घर गए। वह कुम्हार बहुत गरीब था, मात्र एक छोटी टूटी फूटी झोपड़ी में रहता था। आंगन में एक खाट थी, वहीं पर चाक पर मिट्टी के बर्तन बनाता था। उसे देखकर माता पार्वती जी बोली कि महादेव जी, मैं आपको इतने पैसे वाले अमीर लोगों के घरों में लेकर के गई थी, जब उन्होंने हमें घर से धक्के मार कर निकाल दिया, हमारी मदद नहीं करी, तब ये गरीब कुम्हार हमारी क्या मदद करेगा। और मैंने तो इसे कभी आपकी पूजा पाठ, हवन, मंत्र, दान पुण्य करते हुए भी नहीं देखा, यह कैसे आपका सच्चा भक्त हो सकता है। तब भगवान शंकर माता पार्वती जी से बोले कि हे पार्वती, तुम मेरे साथ चलो तो सही, तुम्हें सब पता चल जाएगा।
तब कोड़ी वेश में भगवान शंकर और सुंदर युवती के वेश में माता पार्वती जी जैसे ही कुमार के घर गए तो उन्हें देखते ही दोनों कुमार दंपति बड़े खुश हुए। आदर के साथ उन्होंने उन्हें अपनी झोपड़ी में बैठाया, छाछ रोटी खाने के लिए दी। कुमार ने भगवान शंकर की कोढ़ वाली जगह पर ठंडे ठंडे जल से धोया और अपने कपड़े से उनके घावों को पोछा, दवाई लगाई। तो कुमारन ने माता पार्वती जी को तसल्ली दी और बोली कि बेटी तुम चिंता मत करो, तुम्हारे पति जल्दी ठीक हो जाएंगे, तुम जब तक चाहो यहाँ रह सकती हो, हम दोनों पति पत्नी तुम्हारा बहुत ध्यान रखेंगे। महादेव जी ने माता पार्वती जी की तरफ देखकर आंखों ही आंखों में इशारा किया कि देखा, ये है मेरा असली सच्चा भक्त। माता पार्वती जी ने भी आंखों से ही कहा कि आप सच कह रहे हैं। उधर एक ही रात्रि में ग्वाले की गाय भैंसों ने दूध देना बंद कर दिया। उसे बहुत नुकसान हुआ। बनिया व सुनार का कारोबार भी ठप हो गया, क्योंकि उन्होंने महादेव और पार्वती जी का अपमान किया था। उन्हें बहुत नुकसान उठाना पड़ा। इधर कुमार एक ही रात्रि में मालामाल हो गए। अर्धरात्रि में ही भगवान शंकर और माता पार्वती जी अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब कुमार दंपति सोकर उठे, उन्होंने देखा कि उनकी टूटी फूटी झोपड़ी सुंदर मकान में बदल चुकी थी। उनका घर अनधन के भंडार से भरा था और जिस खाट पर उन्होंने महादेव जी और पार्वती जी को बैठाया था, उस खाट पर सच्चे हीरे मोती जड़ी चूंदड़ी की साड़ी और, और सोने का कमंडल पड़ा था। दोनों कुमार दंपति समझ गए कि वो कोई और नहीं स्वयं गौरा और महादेव जी थे। उस कमंडल में जिस चीज के लिए कुमार दंपति हाथ डालते वही चीज निकलने लगी। कुछ ही समय में वे बहुत अमीर हो गए और पुत्र पौत्र धन वैभव सभी सुख हो गए और इस जीवन का सुख भोग कर मरने के बाद वे शिवलोक को प्राप्त हुए। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस कहानी को सुनने का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। आइए अब हम सोमवार की दूसरी कहानी सुनते हैं। एक बार की बात है, मृत्युलोक में एक राजा और एक ज्ञानी महात्मा जी में इस बात पर ठन गई कि कौन सच्चा शिव भक्त है। वो दोनों रोज शिव मंदिर में घंटों पूजा पाठ, यज्ञ, हवन किया करते थे। ज्ञानी महात्मा जी भगवान शिव का मंत्रों और फूलों से अभिषेक करते थे, तो उधर राजा भगवान शिव का सोने चांदी हीरे मोती के आभूषणों से अभिषेक करते थे।
राजा ने अपना पूरा राजकोष भगवान शिव की पूजा में ही खर्च करता था। राजा ने प्रजा के सुख दुख की ओर ध्यान देना ही बंद कर दिया। उधर ज्ञानी महात्मा भी सच का मार्ग छोड़कर मात्र दिखावा कर रहे थे। उस नगरी के नगरवासियों ने जब राजा और ज्ञानी महात्मा जी को शिवजी की पूजा करते हुए देखा तो वे सब भी पूजा अपने अपने तरीके से करने लगे। कैलाश पर बैठे बैठे माता पार्वती जी और महादेव जी ये सब कुछ देख रहे थे। तब एक दिन माता पार्वती जी ने महादेव जी से कहा कि हे देव, मृत्युलोक में एक राजा और एक महात्मा आपकी बहुत पूजा पाठ करते हैं, आपको उनको दर्शन देना चाहिए। तब महादेव जी मुस्कुराते हुए बोले कि हे कल्याणी, हे देवी, ये दोनों तो मात्र दिखावा कर रहे हैं। तब माता पार्वती जी नहीं मानी, जिद पकड़कर बैठ गई। तब महादेव जी और माता पार्वती जी ने अपना रूप बदला। तब महादेव जी ने कोढ़ी का वेश बनाया और माता पार्वती जी ने एक बहुत सुंदर युवती का वेश बनाया। उसी गांव में उसी शिव मंदिर की सीढ़ियों पर आकर के बैठ गए। भगवान शिव जो कोढ़ी वेश में थे, उनके शरीर पर मक्खियां भिनभिना रही थी, नाक में से सेड़ा निकल रहा था, आंखों में गीड़ भरे हुए थे और शरीर पर से रह रह कर खून रिस रहा था। भगवान ने ऐसा रूप धरा था कि जो भी देखता था वही इंसान मुंह मोड़ लेता था, नाक मुंह सिकोड़ लेता था। जबकि माता पार्वती जी ने एक बहुत सुंदर कोमल सोलह साल की नवयुवती का रूप धरा था। उस शिव मंदिर में गांव के सभी लोग भगवान महादेव के दर्शन करने के लिए सीढ़ियों से चढ़ और उतर रहे थे, लेकिन जो भी उनको देखता वो नाक मुंह सिकोड़ कर मुंह पर रुमाल रख कर चला जाता और कहता कि देखो कितनी सुंदर युवती है, परंतु इसका नसीब कितना खराब है, एक बदसूरत कोढ़ी युवक इसका पति है। माता पार्वती जी आने जाने वाले लोगों से मदद की गुहार लगा रही थी कि कोई हमारी मदद कर दो, कोई हमें आसरा दे दो, लेकिन किसी ने भी उनकी मदद नहीं करी। गांव के जितने भी लोग मंदिर में दर्शन करने के लिए आ रहे थे, वे सभी माता पार्वती जी की झोली में सिक्के दो सिक्के डाल रहे थे और कोढ़ी की तरफ देखकर नाक मुंह सिकोड़ कर जा रहे थे। किसी ने भी उनकी मदद नहीं करी। तभी वहां पर वह राजा और वह महात्मा भी भगवान महादेव की पूजा पाठ करने के लिए आया, लेकिन न तो राजा ने उनकी तरफ देखा और न ही उस ज्ञानी महात्मा ने उनकी तरफ देखा। वे दोनों भी जैसे सीढ़ी चढ़कर पूजा करने गए थे और पूजा करके वैसे ही उतर कर के चले गए।
सुबह से दोपहर और दोपहर से शाम हो गई। तब उस शिव मंदिर में एक बहुत बुजुर्ग महिला आई। उसने जब शिव मंदिर की सीढ़ियों पर एक सुंदर युवती और कोढ़ी युवक को देखा तो वह उनके पास आकर के बैठ गई और कोढ़ी के शरीर पर हाथ फेरते हुए बोली कि बेटी तुम कौन हो और यहाँ कैसे बैठी हो? तब माता पार्वती जी जो सुंदर युवती के वेश में थी वो बुजुर्ग महिला से बोली कि माँ जी मेरा नाम गोरा है, ये मेरे पति हैं, हम दूसरे गांव से आए हैं। हमारे घर वालों ने हमारा तिरस्कार करके हमें घर से निकाल दिया है, हम यहाँ आसरा मांगने आए थे। माँ जी क्या आप हमारी मदद करेंगी? हम आपका यह उपकार कभी नहीं भूलेंगे। तब वह बुजुर्ग महिला उन्हें लेकर अपनी झोंपड़ी पर आई और उन्हें खाने के लिए रोटी दी और बोली कि बेटी चिंता मत करो, जब तक चाहो यहाँ रहो, मेरा कोई नहीं है, तुम मेरी बेटी जैसी हो, हम दोनों मिलकर तुम्हारे पति की सेवा करेंगे। मैं रोज शिव मंदिर से चरणामृत लाऊंगी और तुम्हारे पति के कोढ़ वाली जगह लगाऊंगी। भगवान भोलेनाथ तुम्हारे पति को जल्दी ठीक कर देंगे। इस तरह वे सभी रात्रि को सो गए। सुबह तड़के उठते ही वह बुढ़िया शिव मंदिर में गई और वहां से चरणामृत लेकर के आई और भगवान महादेव जी के कोढ़ वाली जगह पर चरणामृत लगाने लगी। तभी आश्चर्यजनक घटना घटित हुई। भगवान शिवलिंग में बदल गए और वह सुंदर युवती साक्षात माता पार्वती जी के रूप में प्रकट हो गई। बुढ़िया उनके चरणों में गिर पड़ी। तब भगवान शिव और माता पार्वती जी ने बुढ़िया को पूरी बात बताई कि हम इस गांव में यह रूप धर कर शिव भक्तों की परीक्षा लेने के लिए आए थे, लेकिन बुढ़िया माई तुमसे बड़ा भक्त हमें कोई नहीं मिला। हम दोनों तुमसे बहुत प्रसन्न हैं, तुम कोई वर मांगो। तब वह बुढ़िया बोली कि हे महादेव जी, माता पार्वती जी, मुझे आपके दर्शन हो गए, मेरा तो जीवन सफल हो गया, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, आप मुझे अपने साथ शिवलोक में ले चलिए। तभी वहां पर एक देव विमान आया, उसमें महादेव जी, गोरा और वह बुढ़िया माई सुंदर देह धारण करके अलौकिक कीमती आभूषण पहनकर शिवलोक जाने लगी। तब उसी शिव मंदिर के भक्तों ने उन्हें देव विमान में बैठकर जाते हुए देखा। वह राजा और वह महात्मा भी वह दृश्य देख रहा था। वे सभी पछता रहे थे कि उन्हें यह सुख क्यों नहीं मिला। उस नगरी के राजा को बहुत दुख हुआ कि उसने पूरी उम्र शिव पूजा करी, लेकिन उसके सामने भगवान शिव कोढ़ी वेश में थे और वह पहचान नहीं पाया। तब राजा को बहुत पछतावा हुआ। उसने अपना घर, परिवार, राज्य त्याग दिया और जंगल में जाकर तपस्या करने लगा। उसी तरह उस महात्मा को भी अपने ऊपर पछतावा होने लगा, लेकिन अब पछतावा होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत।
वह महात्मा ने भी अन्न जल त्याग कर जंगल में जाकर कठोर तपस्या करने लगा। हे महादेव पार्वती जी, जैसे आपने उस बुढ़िया माई को दर्शन दिया वैसे सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए अब हम सोमवार की तीसरी कहानी सुनते हैं। एक बार माता पार्वती जी ने भगवान शंकर से विवाह करने के लिए वन में जाकर कठोर तपस्या करी। तब भगवान शंकर माता पार्वती जी की परीक्षा लेने के लिए पहुंच गए। माता पार्वती जी एक नदी के किनारे तपस्या कर रही थी। तभी वहां एक छोटा सा बच्चा नदी पर पानी पीने के लिए आया। उस बच्चे का पांव एक मगरमच्छ ने पकड़ लिया। बच्चा जोर जोर से करुण रुदन करने लगा। तभी वहां शंकर भगवान प्रकट हो गए। वो माता पार्वती जी से बोले कि हे देवी, मैं तुम्हारी तपस्या से बहुत खुश हूँ, तुम कोई वर मांग लो। तब माता पार्वती जी ने कहा कि भगवान, आप उस बच्चे को मगरमच्छ से बचा लीजिए। भगवान शंकर ने कहा कि पार्वती, सोच समझ कर बोलना, क्योंकि इसके बाद आपको कोई और वर नहीं मिलेगा। तब माता पार्वती जी बोली कि आप उस बच्चे को बचा लीजिए। तब भगवान शंकर ने बच्चे को मगरमच्छ से बचा लिया। तब भगवान शंकर ने पार्वती जी को पूरी बात बताई कि मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था, यह बालक और यह मगरमच्छ की माया मैंने ही फैलाई थी। तुमने इतने वर्षों तक मुझे पाने के लिए कठोर तप किया, लेकिन फिर भी तुमने अपने लिए वर नहीं मांगा। तुमने मांगा भी तो उस बच्चे की जान बचाने के लिए वर मांगा। तुम मेरी परीक्षा में सफल हुई, अब तुम अपने लिए वर मांगो। तब माता पार्वती जी ने कहा कि हे प्रभु, मैं चाहती हूँ कि आप मेरे विवाह में दूल्हा बनकर के आएं। तब भगवान शंकर ने कहा कि देवी, ना तो मेरे पास महल मालियाँ हैं, ना ही धन दौलत है। मैं भंगिया पीता हूँ और शरीर पर शमशान की भस्मी लगाता हूँ। सर्प बिच्छू मेरे गहने हैं, एक बार और सोच लो। तब माता पार्वती जी ने कहा कि सोचना क्या। तब भगवान शंकर का विवाह शिवरात्रि के दिन माता पार्वती जी से धूमधाम से हुआ। इस कथा को सोमवार और प्रदोष के दिन अगर सुना जाता है तो सभी सुहागिनों को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इस कथा को सुनने का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए अब हम सोमवार की चौथी कहानी सुनते हैं। एक बार एक नगर में एक राजा था। वह बड़ा ही धर्मात्मा, दानी व पुण्यशील था। राजा भगवान शंकर का परम भक्त था।
राजा ने नगर में एक विशाल शिव पार्वती जी का मंदिर बनवाया और राजा ने उस मंदिर की देखभाल के लिए एक पंडित नियुक्त किया। भाग्यवश उस पंडित का नाम शिवपाल था। शिवपाल भी बड़ा ही दयालु और धार्मिक प्रवृत्ति का था। शिवपाल के एक लड़का और एक लड़की थी। शिवपाल अपनी पत्नी और बच्चों के साथ मंदिर के पिछवाड़े में झोपड़ी बनाकर के रहने लगा। शिवपाल रोज ब्रह्म मुहूर्त में उठता, तालाब पर स्नान करके आता और पूरा दिन मंदिर की देखभाल में बिताने लगा। पंडितानी रोज मंदिर में झाड़ू लगाती थी। थोड़े ही दिनों में मंदिर की चर्चा आस-पास के सात गांवों तक पहुंच गई। मंदिर में दर्शन करने के लिए दूर-दूर से यात्री आने लगे। उस मंदिर की ख्याति दूर दूर तक फैल गई। उस मंदिर में जो भी शिव परिवार पर मात्र एक लोटा जल चढ़ाता था तो उसकी सभी इच्छाएं पूरी होने लगी। मंदिर की ख्याति दूर दूर तक फैल गई। अब उस मंदिर में आसपास के सात गांवों के लोग आने लगे। मंदिर में खूब चढ़ावा चढ़ने लगा। उसी नगर में एक बुढ़िया माई भी रहती थी। वो अपने बेटा बहू और पोते पोतियों के साथ रहती थी। परंतु उस बुढ़िया में एक खराब आदत थी कि वो मंदिर में पैसे चोरी किया करती थी। जब उस बुढ़िया को पता चला कि नए शिव मंदिर में खूब चढ़ावे में पैसा आता है तो वह बुढ़िया मंदिर दर्शन करने का बहाना बनाकर शिव मंदिर में जाती और मंदिर में से पैसे चोरी करती। बुढ़िया एक ही दिन में तीन तीन चार चार बार मंदिर में दर्शन का नाम करके जाने लगी। जब उसके बेटा बहू को पता चला कि माँ मंदिर जाती है तो उन्हें बहुत खुशी हुई कि अच्छा है कि माँ का बुढ़ापा संवर जाएगा। परंतु उन्हें क्या मालूम कि उनकी माँ मंदिर में पैसे चोरी करने के लिए जाती है। एक दिन जब वह बुढ़िया माई शिव मंदिर में पैसे उठा रही थी तो पंडितानी ने देख लिया, लेकिन पंडितानी ने कुछ नहीं कहा। बुढ़िया के जाने के बाद पंडितानी ने यह बात अपने पति को बताई। जब पंडितानी यह बात अपने पति को बता रही थी तो वहां गांव के कुछ दर्शनार्थी भी खड़े थे। उन्होंने पंडित और पंडितानी से पूछा कि कौन सी बुढ़िया माई है जो मंदिर में से पैसे चोरी करती है। तब पंडित और पंडितानी ने उन दर्शनार्थियों से कहा कि कोई नहीं भैया, कोई नहीं, कोई पैसे चोरी नहीं करता है। पंडित जी ने पंडितानी की तरफ इशारे से कहा कि इन्हें कुछ मत बताना। तब गांव के दर्शनार्थियों के जाने के बाद पंडित जी ने अपनी पत्नी से कहा कि भगवान क्या मालूम उस बुढ़िया की जरूरत हमसे ज़्यादा हो, शायद वह दुखी होगी और उसे पैसों की जरूरत ज़्यादा होगी।
इस तरह बात आई गई हो गई। बुढ़िया उसी तरह मंदिर में आती और पैसे चुराती। इस तरह कई बरस बीत गए। तब एक बार की बात है, वह बुढ़िया बीमार पड़ गई और ऐसी बीमार पड़ी कि उसने बिस्तर ही पकड़ लिया। डॉक्टर वेद नीम हकीम को दिखाया तो उन्होंने उनके बेटा बहू से कहा कि बुढ़िया का अंत समय नज़दीक है, सेवा पानी करो। कुछ दिनों के बाद बुढ़िया ने अन्न जल लेना भी बंद कर दिया। बिस्तर पर पड़ी पड़ी ही वह कपड़े गंदे करने लगी। बुढ़िया के बेटी जवाई दोईते दोईती सब मिलने आए। शायद बुढ़िया की आत्मा किसी में फंसी हो तो बुढ़िया शांति से मर सके। किसी ने कहा कि बुढ़िया के हाथ से दान करवाओ, गाय को हरा चारा डलवाओ, गरीबों को खाना खिलाओ, वस्त्र कंबल गेहूं अन्न दान करो। जिसने जो कहा बेटा बहू ने वैसा ही किया, लेकिन बुढ़िया थी कि बहुत दुख उठा रही थी। आठ नौ महीने हो गए, बेटा बहू भी अब बुढ़िया की सेवा करते करते थक गए। बहू को बुढ़िया की टट्टी पेशाब साफ करने में उल्टियां होने लगी। तब नगर के किसी समझदार बुजुर्ग ने बुढ़िया के बेटा बहू से कहा कि किसी ज्ञानी पंडित से पूछो कि तुम्हारी माँ की जान किसमें अटक रही है। तब बेटा बहू ने काशी के एक पंडित को बुलवाया और अपनी माँ के बारे में बताया। तब पंडित ने कहा कि आप अपनी माँ के लिए एकादशी का व्रत करो और एकादशी का व्रत करके द्वादशी को व्रत का फल अपनी माँ को सौंप दो, जिससे तुम्हारी माँ का कोई पाप होगा तो वह धुल जाएगा और तुम्हारी माँ को सदगति प्राप्त हो जाएगी। तब बुढ़िया के बेटा बहू ने एकादशी का व्रत किया और द्वादशी को व्रत का फल हाथ में जल लेकर अपनी माँ को अर्पित कर दिया। लेकिन फिर भी बुढ़िया के प्राण निकल ही नहीं रहे थे। बुढ़िया बहुत दुख उठा रही थी। आसपास के लोगों ने कहा कि बुढ़िया का जीव तो किसी चीज में अटक रहा है, आप अपने नज़दीक के दूर के सभी रिश्तेदारों को बुला करके बुढ़िया से मिलवा दो। तब बेटा बहू ने ऐसा ही किया। सभी रिश्तेदार आकर मिलने लगे, लेकिन बुढ़िया की आंखें घर के दरवाजे पर ऐसे टकटकी लगाए रहती थी कि जैसे किसी को ढूंढ रही हो। तब एक रात्रि को भगवान शंकर ने पंडित शिवपाल को स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि पंडित जाग रहे हो या सो रहे हो। पंडित नींद में ही बोला कि भगवान, न जाग रहा हूँ न सो रहा हूँ। हे ईश्वर, मुझसे या मेरे परिवार से पूजा पाठ में कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ़ कर देना। तब भगवान शंकर बोले कि पंडित, तेरी पूजा से मैं बहुत प्रसन्न हूँ। पंडित, तेरे लिए मैं एक काम सौंप रहा हूँ। तेरे ही नगर में एक बुढ़िया है, उसके प्राण अटक रहे हैं। वो मेरे चरणामृत का इंतजार कर रही है। उसने पूरी उम्र मेरे शिवालय में से रुपयों की चोरी करी थी, वो उसी की सजा भुगत रही है।
तू सुबह होते ही मेरे चरणामृत को लेकर उस बुढ़िया के घर जाना और चरणामृत पिला देना और उसके कान में कहना कि बुढ़िया तेरे जीवन के सभी पाप तेरे बेटा बहू के द्वारा की गई पाप मोचनी एकादशी से धुल गए हैं। उन दोनों ने अपने व्रत का फल तुझे सौंप दिया है। तू बेफिक्र हो जा और शिव चरणामृत को गटक ले। भगवान शंकर ने मुझे तेरे लिए ये चरणामृत लेकर भेजा है। ऐसा कहकर भगवान शंकर अंतर्ध्यान हो गए। पंडित शिवपाल की नींद खुल गई। उसने देखा कि सुबह के चार बज रहे थे। उठते ही उसे स्वप्न वाली बात याद आई और वह समझ गया कि भगवान कौन सी बुढ़िया की बात कर रहे थे। वह उठा, स्नान आदि करके भगवान शिव के चरणामृत को लेकर गांव में उसी बुढ़िया के घर पहुंचा। उस रात्रि को बुढ़िया की हालत बहुत ज़्यादा खराब थी। घर वाले पूरी रात उसकी खाट के पास ही बैठे थे। जैसे ही पंडित जी ने दरवाजे पर आवाज़ लगाई तभी एक चमत्कार हुआ। बुढ़िया की आंखों में चमक आ गई। बुढ़िया की आंखें टमटमाने लगी। तब तक पंडित जी भी बुढ़िया के पास आ गए। पंडित जी ने शिव चरणामृत बुढ़िया के मुंह में डाला और पंडित जी ने बुढ़िया के कान में वो सारी बातें कही जो भगवान शंकर ने बोलने के लिए कही थी। पंडित जी ने बुढ़िया के कान में कहा कि अरे बुढ़िया माई, तू बेफिक्र हो जा, तेरे बेटा बहू ने पाप मोचनी एकादशी का व्रत करके उसका फल तुझे सौंप दिया है, जिससे तेरे सभी पाप धुल गए हैं। मुझे भगवान शंकर ने शिव चरणामृत देकर भेजा है, तू चरणामृत को गटक ले, तुझे शिव लोक का धाम मिलेगा। ऐसा बोलते ही बुढ़िया ने चरणामृत को गटक लिया। चरणामृत को गटकने की आवाज़ वहां बैठे सभी लोगों ने सुनी। उसी क्षण बुढ़िया का चेहरा एक और लुढ़क गया। बुढ़िया के प्राण पखेरु उड़ गए। बुढ़िया को अंत समय में सदगति मिल गई। सभी लोगों ने उसकी अंतिम यात्रा ढोल यात्रा से निकाली। इसलिए मनुष्य को मंदिर में चढ़ाए गए रुपये पैसे चोरी नहीं करने चाहिए, नहीं तो अंत वैसा ही होगा जैसा बुढ़िया के साथ हुआ। बुढ़िया का अंत तो भगवान शंकर ने सुधार दिया, लेकिन शायद हमारा अंत ऐसा न सुधरे। भगवान शंकर सबका भला करना, कहानी कहने वाले का, सुनने वाले का और हुक्कारा भरने वाले का। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आइए अब हम सोमवार की पांचवी कहानी सुनते हैं। एक दिन महादेव जी माता पार्वती जी से बोले कि हे प्रिय, मैं दुनिया का खेल देखने के लिए जा रहा हूँ। पार्वती जी ने कहा कि मैं भी आपके साथ चलूँगी। तब महादेव जी ने कहा कि हे प्रिय, अगर रास्ते में भूख प्यास लगेगी तो मैं तुम्हें भोजन पानी कहाँ से खिलाऊंगा।
परंतु पार्वती जी नहीं मानी और जिद पकड़ ली। तब महादेव जी को झुकना ही पड़ा। तब महादेव जी और पार्वती जी नाड़िया पे चढ़कर पृथ्वी लोक पर निकल पड़े। उन्हें देखकर लोग उनके ऊपर हंसने लगे और बोले कि देखो ये कैसे निर्दयी लोग हैं, दोनों जने नाड़िया के ऊपर बैठ गए, बेचारा नाड़िया तो बोझ से मरा जा रहा है। यह सुनकर महादेव जी थोड़ा आगे चलकर नाड़िया से उतर गए और पार्वती जी नाड़िया पर बैठकर चलने लगी। थोड़ा आगे जाने पर फिर से लोग उनके ऊपर हंसने लगे कि देखो कैसी लुगाई है, आदमी तो बेचारा पैदल चल रहा है और खुद नाड़िया पर बैठी है। तब माता पार्वती जी नाड़िया पे से उतर गई और महादेव जी नाड़िया पर बैठकर चलने लगे। थोड़ा आगे जाने पर फिर से लोग उनके ऊपर ताने मारने लगे कि देखो कैसा जमाना आ गया है, आदमी मजबूत और ताकतवर है फिर भी नाड़िए पर जा रहा है, बेचारी कमजोर औरत को पैदल चलना पड़ रहा है। तब महादेव जी और पार्वती जी दोनों नाड़िया से उतर गए और वे नाड़िया को लेकर पैदल पैदल चलने लगे। थोड़ा आगे जाने पर फिर से लोग उनके ऊपर ताना मारने लगे कि देखो कितने बेवकूफ़ लोग हैं, बैल होते हुए भी पैदल चल रहे हैं। तब पार्वती जी महादेव जी से बोली कि हे महादेव जी, ये लोग ऐसे क्यों करते हैं? नाड़िया पे बैठकर चलो तब भी ये बोलते हैं, न बैठकर चलो तब भी ये ताने देते हैं। तब महादेव जी माता पार्वती जी से बोले कि हे पार्वती, यही दुनिया है, यहाँ के लोग ऐसे ही होते हैं। थोड़ी दूर आगे जाने पर महादेव जी एक पेड़ के नीचे हाथ का तकिया लगा कर के सो रहे थे। तभी गांव की औरतें पनघट पर पानी भरने के लिए उधर से गुजरी तो वे औरतें महादेव जी को देखकर बोली कि राम मारा जोगी बना फिरता है, परंतु तकिए के बिना इसे नींद नहीं आती। ऐसे ताना देकर वे पनिहारन आगे चली गई। महादेव जी ने हाथ का तकिया निकाल दिया और आराम करने लगे। थोड़ी देर बाद वापस वही औरतें पानी भर कर गांव की ओर जाने लगी तो वे फिर से बोली कि देखो कैसा जोगी बना फिरता है, हमारी बात का इसे कितना गुस्सा आया है जो हाथ का तकिया निकाल दिया। ऐसा ताना मार कर फिर से वे औरतें वहां से आगे चली गई। तब महादेव जी माता पार्वती जी से बोले कि हे गौरा, तुमने दुनिया का खेल देख लिया, आदमी आदमी को कैसे भी चैन से नहीं रहने देता। इस तरह सुबह से दोपहर हो गई। दोपहर होते ही माता पार्वती जी महादेव जी से बोले कि मुझे तो बहुत भूख लगी है। महादेव जी ने कहा कि मैंने तुम्हें पहले ही कहा था कि तुम्हें मैं खाना और पानी कहाँ से खिलाऊंगा, लेकिन पार्वती जी ने जिद पकड़ ली। तब महादेव जी माता पार्वती जी को लेकर एक अमीर बुढ़िया की हवेली पर गए।
और महादेव जी ने उस अमीर बुढ़िया से कहा कि अरे माई, हमें बहुत भूख लगी है, क्या तुम हमें भोजन खिलाओगी? तो वह अमीर बुढ़िया जो बहुत कंजूस थी, उसने कहा कि मेरे घर में तो आपको खिलाने के लिए कुछ भी नहीं है। उसके बाद महादेव जी माता पार्वती जी को लेकर आगे चल दिए। आगे एक बहुत टूटी फूटी झोपड़ी में एक गरीब बुढ़िया बैठी थी। महादेव जी ने गरीब बुढ़िया से कहा कि बुढ़िया माई, क्या तुम हमें भोजन खिलाओगी? तो बुढ़िया ने पूछा कि क्या खाओगे? शिव पार्वती जी ने कहा कि आज तो हमें खीर खांड का भोजन करना है। तब महादेव जी ने बुढ़िया से पूछा कि बुढ़िया माई कहाँ जा रही है? बुढ़िया ने कहा, मैं बनिए की दुकान पर से सामग्री लेकर के आती हूँ। महादेव जी ने कहा कि पहले तू तेरे घर में तो देख ले, शायद तेरे घर में ही पड़े हों। बुढ़िया ने घर में जाकर के देखा तो उसका घर अन्न धन के भंडार से भरा था। तब बुढ़िया माई ने खीर खांड का भोजन बनाया। तब बुढ़िया ने तीन थालियां परोसी, नाड़िया की, शिवजी की और पार्वती जी की। तब महादेव जी बोले कि बुढ़िया माई तीन थालियां और परोस। बुढ़िया माई ने पूछा कि और कौन जिमेगा? महादेव जी ने कहा कि एक तेरे बेटे की, एक तेरी बहू की और एक तेरी। बुढ़िया ने कहा कि महाराज, मेरे तो कोई बेटा बहू नहीं है। महादेव जी ने कहा कि बुढ़िया माई पीछे मुड़ कर तो देख। जैसे ही बुढ़िया माई ने पलट कर पीछे देखा तो एक सोलह बरस का बेटा बहू गठजोड़े के साथ खड़े थे। बुढ़िया माई बहुत खुश हुई, सबने भोजन किया। भोजन करने के बाद महादेव जी और पार्वती जी जाने लगे तो बुढ़िया माई ने पूछा कि इतने सारे खीर खांड के प्रसाद का मैं क्या करूंगी? तब महादेव जी और पार्वती जी ने कहा कि इस प्रसाद को तुम पूरे गांव में बांट दो। तब वह बुढ़िया माई खीर खांड का प्रसाद पूरे गांव में बांटने लगी। बुढ़िया माई खीर खांड का प्रसाद बांटती बांटती वही पहली वाली बुढ़िया के घर गई। तब अमीर बुढ़िया ने कहा कि आज तेरे पास खीर खांड का भोजन कहाँ से आया? तू तो खुद मांग मांग करके खाती थी। तब गरीब बुढ़िया ने अमीर बुढ़िया को पूरी बात बताई। तब अमीर बुढ़िया ने कहा कि वो लोग तो मेरे घर भी आए थे, अब वो दोनों किधर गए? तब बुढ़िया ने इशारे से कहा कि वो लोग उधर गए। तब पहली बुढ़िया महादेव जी और पार्वती जी को ढूंढती ढूंढती पूरे गांव में फिरी, लेकिन उन्हें महादेव और पार्वती जी कहीं नहीं मिले। हे महादेव और पार्वती जी, जैसे आपने उस बुढ़िया माई की रसोई जीमी और उसका घर अन्न के भंडार से भर दिया, वैसे सबका भरना, कहानी कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। सोमवार की इन सभी कहानियों को प्रदोष के दिन भी सुना जाए तो इसका संपूर्ण फल मिलता है।
इन सभी कहानियों को सुनने का फल सबको मिले, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज हमने सोमवार के दिन सुनी जाने वाली पाँच कहानियाँ सुनी। आशा करती हूँ यह आपको ज़रूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।